हमको तो इस बात पे हँसी लगती है कि हंसुआ के ब्याह में खुरपा के गीत ही लोग गाते हैं।
देखिए, बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं कि एक धर्मशास्त्र में लिखा गया है कि अंधे व्यक्ति अगर अंधे को मार्ग दिखाए तो दोनों गड्ढे में जाता है। जैसे कि राकेश जी के कहना है कि ना जाने उनको विधायक कौन बना दिया, हसुआ के ब्याह में खुरपा के गीत गा रहे हैं। तो आपको हम बता दें कि उनका कहना है कि हमारे विधानसभा में चलिए, बहुत हमने विकास किया है, गरीबों के हित में विकास किया है।
यहाँ पे कहा गया है आदरणीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा कि क्रीमी लेयर जो है वो एस सी एस टी में लागू नहीं होगी।
अभी हमारे साथ सामाजिक कार्यकर्ता राकेश कुमार जी हैं। हम जानना चाहेंगे कि जो सुप्रीम कोर्ट का बयान आया है एस सी एस टी रिजर्वेशन में कोटे में कोटा, इस पर इन्हीं के समाज में से एक रामवृक्ष सदा जी हैं जो अलौली विधानसभा के विधायक हैं, वो कहीं न कहीं विरोध कर रहे हैं, लेकिन इनका इनके ओर से कहा जा रहा है कि वो गरीबों के हक में है। तो क्या कहना चाहेंगे, आपके समाज के लोग ही आ, जो आरक्षण सुप्रीम कोर्ट दे रहा है उसका विरोध किया जा रहा है, क्या कहना चाहेंगे आप?
चलिए, सबसे पहले आपको चैनल का धन्यवाद और आपको चैनल को देखने वालों को भी बहुत बहुत धन्यवाद। हम वैसे लोग से कहना चाहेंगे कि वैसे लोग ही समाज को एक समझिए कि गड्ढे की ओर लेके जा रहे हैं, गलत मैसेज देकर, जो कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है वो कुछ और कह रहे हैं, लेकिन इनको पता नहीं विधायक कौन बना दिया है। इनको तो इतना भी समझ में नहीं आ रहा है कि हंसुआ में ब्याह के में हंसुआ के ब्याह में खुरपा के गीत गा रहे हैं। यहाँ पे कहा गया है आदरणीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा कि क्रीमी लेयर जो है वो एस सी एस टी में लागू नहीं होगी। दूसरी बात, हमारे नेता आदरणीय बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और वर्तमान कैबिनेट मंत्री श्री जीतन राम मांझी जी का कहना है कि एस सी एस टी में पिछड़ गए हैं जो भी एस सी एस टी के परिवार जो काफ़ी पीछे हैं, जिन तक आज तक आरक्षण का जो लाभ है वो नहीं पहुँचा है, उसके आधार पर उसके लिए खास करके उनको वर्गीकरण चाहिए और उनको मिलना चाहिए। और वो किस आधार पे मिलना चाहिए, बहुत लोग तो गलत रिमर उड़ा दे रहे हैं, लेकिन उनका कहना है कि शैक्षणिक आधार पे ही दीजिए, शैक्षणिक आधार पे ही वर्गीकरण कीजिए, ताकि जो पीछे छूट गए हैं, जो भी एस सी एस टी में है हमारे भाई, छोटे भाई, उनको ये लाभ मिले। आज अठहत्तर साल हो गया है देश को आज़ाद किया हुआ, ये आरक्षण को लागू हुआ, लेकिन आज तक जो अनुसूचित जाति के लोग, अनुसूचित जनजाति के लोग, जितने भी बाईस जातियाँ हैं ये अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति में, उनको देखा जाए तो अभी तक उन लोग को रहने का ठीक से घर नहीं है, मकान नहीं है, कहीं पहाड़ पे तो कभी पोखरा पे तो कभी अहरा पे तो कभी रोड किनारे, और उसको सरकार कब हटा देगी और कब हटा दे रही है ये भी उन लोग को पता नहीं है। तो इसका लाभ उसको मिलना चाहिए, क्योंकि वो एस सी एस टी में आते हैं, वो आरक्षण आते हैं, उसको आरक्षण दिया गया है, उसको कब मिलेगा। लेकिन यहाँ तो बहुत सारे लोग हैं जिनको लगता है पता ही नहीं है कि आप क्या बोल रहे हैं और इतने बड़े पद पे चले गए हैं। हमको तो इस बात पे हंसी लगती है कि हंसुआ के ब्याह में खुरपा के गीत लोग आते हैं।
देखिए, बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं कि एक धर्मशास्त्र में लिखा गया है कि अंधे व्यक्ति अगर अंधे को मार्ग दिखाए तो दोनों गड्ढे में जाता है। जैसे कि राकेश जी के कहना है कि ना जाने उनको विधायक कौन बना दिया, हसुआ के ब्याह में खुरपा के गीत गा रहे हैं। तो आपको हम बता दें कि उनका कहना है कि हमारे विधानसभा में चलिए, बहुत हमने विकास किया है, गरीबों के हित में विकास किया है।
विकास अगर करते तो हम उनके विधायक में ऑलरेडी एक बार घूम चुके हैं, लेकिन हमने तो देखा उस रोड का हालत, जो रोड से मात्र पाँच मिनट में पहुंचना चाहिए था, वो रोड से हमको डेढ़ घंटा जाने में लगा। कैसा विकास है जी? वहाँ के लोग को देखे झुग्गी झोपड़ी बेचारे लोग, ये बारिश का टाइम है अभी, अभी आप जाके देख सकते हैं उत्तरी बिहार में जो उनका विधानसभा है अलौली, वहाँ देखिएगा तो पता नहीं इस समय कैसे लोग रहते होंगे। और ये आरक्षण इनको समझ में आता है कि आरक्षण क्या होता है? आरक्षण के मुख्य उपभोक्ता है तो वो लोग हैं जिनको मिलनी चाहिए। बेचारे लोग झुग्गी झोपड़ी बना के रहते हैं रोड किनारे, बगल में पानी भरा हुआ है, मच्छर काटेगा क्या होगा, ये तो इनको पता ही नहीं है। तो आप किस तरह बताना चाहते हैं कि हम अपने विधानसभा में विकास किए? हम तो वहाँ पाँच मिनट के रास्ता में डेढ़ घंटा गए, कैसे हम कहते?
तो रामवृक्ष सदा जी कह रहे हैं कि उनको जीतन राम मांझी जी को पहले आरक्षण छोड़ना चाहिए, क्या कहना चाहेंगे?
जीतन राम मांझी जी के पहले आरक्षण छोड़ना चाहिए उनको, तो हम एक ही चीज़ फिर क्यों बुलवाते हैं, ये तो अभी उनको पता ही नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या माने आदेश दिया, क्या वो सूचना जारी किए हैं, किस टाइप के वर्गीकरण करना है, ये तो जानकारी ही नहीं है। तो आगे वो दूसरों को क्या बोलेंगे। और बात रहेगी तो जीतन राम मांझी जी के सामने उनकी कोई औकात नहीं है। वो तो रोते थे एक समय आके जीतन राम मांझी को पैर पकड़ के, तब जाके आज वो विधायक बने हुए हैं। ये दुर्भाग्य समझे कि जीतन राम मांझी जैसा शेर पैदा हुआ मांझी समाज में बिहार में, तब जाके आज दस से पंद्रह विधायक हैं मांझी समाज को अदर पार्टी से। ये उन लोग को याद करना चाहिए और इस चीज़ को याद रखे, नहीं तो कोई पूछने वाला नहीं वैसा लोग को मिलेगा पूरा बिहार में।
देखिए, राकेश जी बहुत बड़ा बयान दिए हैं और कह रहे हैं कि कोई भी पार्टी में मांझी मुसहर समाज के लोग अगर आज विधायक बना हुआ है तो वो जीतन राम मांझी का देन है।
बिल्कुल देन है, इस बात को हम लोग जानते हैं और साबित कर सकते हैं। ये लोग क्या है जीतन राम मांझी जी के सामने, अभी बहुत बच्चे हैं ये लोग, अभी तो कुछ भी नहीं हुआ, एक विधानसभा ये लोगों ने देखा है, अभी तो पूरी लड़ाई बाकी है, अभी तो ये अंगड़ाई है और पूरी लड़ाई बाकी है अभी।
पिछले बार आप लोग जो कोटे में कोटा के समर्थन में पिछले 20 तारीख को आप लोगों ने एक सम्मेलन किया था, क्या उसमें आपके अलौली विधानसभा के विधायक रामवृक्ष सदा जी पहुंचे थे?
नहीं, वो, वो काहे के लिए पहुंचेंगे, उसको तो पता ही नहीं है कि आरक्षण किसको मिलना चाहिए और किसको नहीं मिलना चाहिए। उसको तो ये भी पता उनको नहीं है कि ए, सुप्रीम कोर्ट ने क्या आदेश दिया, किस तरह के वर्गीकरण होना चाहिए। तो वैसे आदमी क्यों आएंगे जिनको पता ही नहीं है।
साथियों, एक बात और आपको हम बता दें कि जो भी सड़क पे उतरे 21 तारीख को भारत बंदी में, उसमें दूल्हा नहीं था, बिना दूल्हे के बारात लोग जा रहे थे। जैसा कि आपको बता दें कि पीछे से रामविलास पासवान का जो पुत्र हुए चिराग पासवान जी, वो भी बोले कि हम इसको समर्थन करते हैं 21 तारीख को भारत बंदी में। उसी प्रकार से मायावती भी बोले कि हम भी समर्थन करते हैं, लेकिन रोड पर किसी व्यक्ति को नहीं देखा गया। क्या कहना चाहेंगे?
ये सब सिर्फ झुठलाना जानते हैं लोग। समझिए, एक तरह से जो जनता है ना उसको धोखा देना चाहते हैं और धोखे में रखना चाहते हैं कि अगर इनको ये समर्थन करना था तो रोड पे आना चाहिए ना, लेकिन ये लोग ये लोग जैसे जैसे अगर नेता रहेंगे तो पता नहीं ये आरक्षण तो छोड़ दीजिए, ये समाज का क्या होगा, सिर्फ वोट की राजनीति करते हैं। हमको तो पूर्ण रूप से ये राजनीति नजर आ रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग के हम आपको पहले बोल के गए कि हसुआ के ब्याह में खुरपा के गीत लोग आ रहा है, यहाँ पर ही बात कुछ और है और इसको कुछ और समझाया जा रहा है। लोगों को ये भ्रमण किया, भ्रमित किया जा रहा है कि आरक्षण खतरे में है। अरे आरक्षण खतरे में कभी नहीं हो सकता, और ख़ास करके जब तक जीतन राम मांझी जैसे शेर वहाँ बैठे हो तो आरक्षण कभी खत्म ही नहीं हो सकता, किसी का औकात ही नहीं है।
आप ही के जीतन राम मांझी का एक पेपर कटिंग वायरल होल चल रहा है, सोशल मीडिया पे पूरा वायरल चल रहा है कि आरक्षण खत्म हो जाना चाहिए।
ये गलत है। उस उन लोगों की इसको बढ़िया से पढ़ने की ज़रूरत है और समझने की ज़रूरत है। ये 2016 की कटिंग है, लेकिन इतना दिन ये लोग कहाँ सोए हुए थे? उस समय ये बात उठनी चाहिए ना, कहाँ सोए हुए थे? ये तो गलत है बिल्कुल। इसी को तो मैंने कॉपी किया जा रहा है लोगों को। जैसे कुछ हमारे समाज के बीच में बहुत बहुत ज़्यादा अपने आप को बुद्धिजीवी समझते हैं, बहुत सारे इसमें लोग पड़ गए हैं कि ये ऐसे बोल रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। उनको कहना है जो आरक्षण हमारे काम ही की नहीं है वो उसको हटा दिया जाए, लेकिन उनका ये नहीं कहना था कि आरक्षण ख़त्म कर दिया जाए।
एक बहुजन समाज के पत्रकार हैं, वो कह रहे हैं कि मांझी जी आपका समधन विधायक बन गई, आपका बेटा मंत्री बन गए, आपका बहू सरकारी नौकरी में है, आपका दामाद सरकारी नौकरी में है, तो आप आरक्षण क्यों नहीं छोड़ देते हैं? क्या कहना चाहेंगे?
दूसरे दल से क्यों नहीं पूछते हैं? एग्जाम्पल दे दें, दूसरे दल में क्या नहीं हो रहा है? दूसरे दल में तो पूरा परिवारवाद चल रहा है, उसका बेटा एमपी बन गया तो अभी मुख्यमंत्री के पीछे पड़ा हुआ है, तो राज्यसभा चले गए। ये ये सवाल उनसे नहीं पूछ सकते हैं, क्योंकि उनसे ये पूछ नहीं सकते, उनसे डरते हैं। ये सिर्फ जो दलित वर्ग के लोग हैं उसी से ही लोग सवाल कर सकते हैं। और जो सच्चाई आपके सामने है, जो 15 से 20 साल ने क्या किया है उनसे पूछा जाए जाके कि वो दलित के लिए क्या किए। और वो परिवार सबसे ज़्यादा परिवारवाद तो वहीं भरा हुआ है। इतना तरह के घोटाला में चल गए कि आज तक पूरा फैमिली ये सब घोटाले में है, हाँ, तो हम लोग को वो लोग क्या पूछे, कुछ है पूछने लायक?
पूरा फैमिली घोटाला में। तो इनका कहना है कि रामवृक्ष सदा जी जो उछल उछल के टीवी पे मीडिया पे बोल रहे हैं, वो खुरपा के ब्याह में हसुआ के गीत गा रहे हैं। साथ को एक बात और बता दें कि एक धर्मशास्त्र में लिखा हुआ है कि अगर अंधे व्यक्ति अंधे को अगर मार्ग दिखाए तो दोनों गड्ढा में जाएगा। बाकी वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।